दोस्तों, Hollywood की एक मूवी थी जिसका नाम था pirates ऑफ the Caribbean और दोस्तों, आपने वो ज़रूर देखी होगी, मैंने भी देखी थी। दोस्तों, उस फिल्म के अंदर जो स्टोरी होती है वो pirates के अराउंड लिखी गई है। और दोस्तों, मूवी देखते टाइम मैंने तो ये चीज़ ज़रूर सोची थी कि यार जितने भी ये pirates हैं उनमें से बहुत सारे pirates ऐसे थे जिनकी लेफ्ट आई या फिर हम कहें कि राइट I उस पर एक ब्लैक बैंडेज बंधी हुई थी। और दोस्तों, आज तक मैं भी यही चीज़ सोचता था या फिर सब लोग ये चीज़ मानते हैं कि वो अपने आँख में बैंडेज इसलिए लगाते थे कि उनके आँख में कोई इंजरी हो रखी है, इस वजह से वो आँख वो खोल सकते नहीं है। पर दोस्तों, असलियत इससे बहुत ही ज़्यादा अलग है। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो में हम यही चीज़ों कवर करने वाले हैं और चलिए चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। अब दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब भी कोई इंसान किसी लाइट एरिया से जब किसी डार्क एरिया में एंटर करता है, या फिर आप ये चीज़ मान लीजिए कि आप कहीं बाहर थे और उस टाइम पे बाहर सुबह हो रही थी और बहुत ज़्यादा धूप थी, बहुत ज़्यादा लाइट थी, फिर एकदम से जब कोई भी डार्क रूम में आते हो जहाँ पे बहुत ज़्यादा अंधेरा होता है दोस्तों, तब आपकी जो आइज़ होती हैं उनमें जो प्यूपल्स होते हैं ना वो डिलेट करते हैं। अब दोस्तों, प्यूपिल्स ऐसी होती क्यों है? दोस्तों, जब भी हम कोई डार्क रूम में एंटर करते हैं तो जो हमारी आइज़ होती है वो इसलिए अपनी प्यूपल को बहुत ज़्यादा डिलेट कर लेती है जिससे वो जो लाइट है वो ज़्यादा से ज़्यादा एब्जॉर्ब कर पाए और हम अंधेरे के अंदर अच्छी तरीके से देख पाए। और दोस्तों, जब हम किसी भी डार्क रूम से निकल जाते हैं और एकदम से बहुत ज़्यादा लाइट में आ जाती है तो जो हमारी आइज़ होती है वो अपने आप ही उस लाइट के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर लेती है। अब दोस्तों, अकॉर्डिंग अगर हम बात करें science के हिसाब से तो pirates अपने एक आंख पे जो ब्लैक बैंडेज पहनते हैं वो इसीलिए पहनते हैं। दोस्तों, आपको ये तो पता लग गया कि कॉन्सेप्ट क्या होता है हमारी आई का जब हम किसी भी डार्क रूम में एंटर करते हैं, पर आपको ये नहीं पता लगा कि जितने भी pirates होते हैं वो क्यों अपने एक आई भी पहन के रखते हैं। दोस्तों, एक्चुअली होता क्या है, जितने pirates होते हैं जिनको हम हिंदी के अंदर समुद्री लुटेरे बोलते हैं, दोस्तों वो हमेशा ओशन के ऊपर से सेल करते हैं अपनी शिप के साथ। और दोस्तों, ऐसा बहुत बार होता है कि ओशन में बहुत ज़्यादा तूफान आ गया या फिर बहुत सारे दिक्कतों वाले टाइम आता है कि जब उनको डेक के अंदर जाना पड़ता है। दोस्तों, डेक एक ऐसा रूम होता है जो कि शिप के नीचे होता है जहाँ से वो सब कुछ चीज़ कंट्रोल कर सकते हैं। और दोस्तों, उस रूम के अंदर बहुत ज़्यादा होता है अंधेरा। अब दोस्तों, जब उस डिफिकल्ट टाइम्स के अंदर उनका बहुत ही कम टाइम होता है जल्दी से कोई एक्शन लेने का, दोस्तों जब वो किसी डार्क रूम में जाएंगे, उनके अगर दोनों आंख जो है वो खुली हुई होंगी दोस्तों कभी भी वो ये चीज़ देख नहीं पाएंगे कि उस रूम में क्या रखा है। तो इसलिए दोस्तों वो हमेशा अपनी एक आंख को इसलिए रखते हैं ऐसा कि जो उनकी एक आंख की प्यूपल्स है हमेशा डिलीट करके रखे, जिससे वो जब भी अपने किसी रूम में दूसरे एंटर हुए तो वो अपनी दूसरी आंख को बंद करके अपनी ब्लैक बैंडेज वाली आंख को खोल ले, जिससे उनको जितना भी अंधेरे रूम में जो भी चीज़ें हैं वो सारी उनको बहुत ही जल्दी से दिख पाए। दोस्तों, कोई भी जो आई होती है वो कम से कम 25 मिनट लेती है जब आप किसी लाइट रूम से किसी डार्क रूम में आते हो वहां पे एडजस्ट होने के लिए। और दोस्तों, अगर वो आई पूरे दिन ही ब्लैक बैंडेज से ढकी हुई रहेगी तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि जब वो किसी और रूम में एंटर करे तो वहाँ पर वो कुछ दिखे ही ना। वो जो उनकी आई के प्यूपल्स है, वो पहले ही डिलीट हो रखे हैं। और दोस्तों, ये सिर्फ़ pirates ही नहीं, बहुत सारे मिलिट्री के ऑफिसर, साथ ही साथ बहुत सारे पायलट्स भी ये चीज़ यूज़ किया करते थे, जिससे वो अंधेरे में देख पाए बिना अपने आँखों को एडजस्ट करके। अब दोस्तों, आपको पता लग गया ना कि pirates कितने ज़्यादा स्मार्ट होते हैं। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो के लिए बस इतने। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई, जो कि यार आई होगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना। हमारे इस चैनल पर हम ऐसी बहुत सारी वीडियो लाने वाले तो प्लीज़ बेल आइकन दबाना मत भूलना। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। दोस्तों बाय।